हर हर महादेव। मित्रों, आज हम पारद शिवलिंग के विषय में चर्चा करने आए हैं। ये पारद शिवलिंग है, original parad shivling है। इसको हम कैसे टेस्ट करेंगे हम इसके बारे में जानेंगे। और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो मार्केट में असली पारद शिवलिंग के नाम पर लोगों से ठगी कर रहे हैं, तो हम आपको उनसे दूर रहने का तरीका बताएंगे और आपको बताएंगे कि असली पारद शिवलिंग आप कैसे पहचान कर सकते हैं। ये पारद शिवलिंग है, इसे हम Rasalingam या para shivling भी कहते हैं। ये इसका एक तमिल नेम है Rasalingam, क्योंकि सबसे पहला ओरिजिनेशन वहीं से इसका हुआ है। तो पारद शिवलिंग के बारे में हम कुछ जानना चाहेंगे। पारा जो है प्राकृतिक रूप में द्रव्य आकार में रहता है, एक लिक्विड फॉर्म में होता है। उसको सॉलिडिफिकेशन करने के लिए और उसको शुद्धिकरण के लिए हम कुछ अन्य धातुओं का इसमें मिश्रण करते हैं। इसमें सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट पारा रहता है, बाकी उसमें gallium, silver और निकल और इस तरह की अन्य धातुएं रहती हैं जो जिसका काम इसको सॉलिड करने के लिए रहता है या प्यूरिफिकेशन करने के लिए रहता है। जो इसके इसमें हीलिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं उनको एनालाइज करने के लिए या एनर्जाइज करने के लिए इसका काम होता है। तो हम सबसे पहले तो पारद शिवलिंग की बेसिक पहचान जानते हैं। जो आपको पारद शिवलिंग के नाम पर ऐसे shivling मिलते हैं जो सही नहीं होते, बेसिकली वो क्या रहते हैं, वो आयरन से बने हुए shivling रहते हैं, उसके ऊपर सिर्फ पारे की कोटिंग की जाती है। देखने में बिल्कुल आप धोखा खा सकते हैं, कोई भी धोखा खा सकता है कि वो असली है कि नहीं, लेकिन कुछ टेस्ट ऐसे हैं जिससे आप उसे पहचान कर सकते हैं। तो ये पारद शिवलिंग अगर आप देख पा रहे होंगे, पहले तो जब आप इसको हाथ में पकड़ेंगे तो अगर आप एक असली पारद शिवलिंग को हाथ में पकड़ेंगे और एक लोहे के बने पारद शिवलिंग को हाथ में पकड़ेंगे तो आपको वेट में बहुत अलग लगेगा। बहुत कम साइज़ होने के बाद भी इसमें वेट बहुत ज़्यादा होता है, पर वेट सिर्फ एक पैरामीटर नहीं, क्योंकि वो लोहे वाले का भी वेट ज़्यादा होता है। दूसरी बात यह है, जब आप इसको पकड़ेंगे तो आपको ऐसा लगेगा ये हाथ से फिसल रहा है, स्लिप होने वाला है, ये स्लिपरी बहुत मिलेगा आपको। तो ये ऐसा लगेगा आपको, ऐसा लगेगा आपको कि ये स्लिप होने वाला है। तो एक ये चीज़ है। दूसरा, हम इसको एक टेस्ट करते हैं। आप देख पा रहे होंगे मैंने बहुत देर से मेरे हाथ में है तो मेरे मेरी जो फिंगर्स हैं थोड़ी ब्लैक पड़ गई हैं। अगर आप लोग वीडियो में देख पा रहे हो तो, नहीं तो मैं क्या करता हूँ, उसको दोबारा रब करता हूँ। जहाँ से आप इसको रब करेंगे वहाँ से ये शाइन करेगा, लेकिन आपकी फिंगर जो है ब्लैक हो जाएगी इस तरह से कुछ। थंब देखिए मेरा, आप ये फिंगर आप मेरी देखिए, नॉर्मली ये सभी गंदी हो गई है, मैं इसलिए कंपैरिजन नहीं कर पा रहा हूँ। एक सेकेंड रुकिए आप, इधर से ये मैं इसको रब करता हूँ। तो मैंने इसको रब किया, देखो आप यहाँ से ये कंपैरेटिवली ज़्यादा शाइन कर रहा है और जहाँ के कंपैरेटिव। आप देखो मैं इसको रब करता हूँ तो ये ज़्यादा शाइन कर रहा है इस पॉइंट से, और मेरी जो फिंगर है वो बिल्कुल ही काली पड़ गई है।
तो एक तो पहचान इसकी यही है कि आप असली अगर ये होगा तो ये आपके फिंगर को काला कर देगा और ख़ुद ये शाइन करेगा। दूसरा क्या है, इसके ऊपर पानी कभी ठहरता नहीं है, तो हम एक वाटर टेस्ट कर लेते हैं। ये हमने इसको एक बाउल में रखा है और हम थोड़ा सा पानी में, आप नोटिस करें पानी इसकी सरफेस पे ठहर नहीं रहा है, चिपक नहीं रहा है। अगर आप ऊपर से ड्रॉप डालेंगे तो पानी इस पर चिपकेगा नहीं। मैं दोबारा से आपको दिखाता हूँ, शायद मैं, तो पानी इस पर कभी ठहरता नहीं है। ये एक से दूसरी पहचान है। अगर आप इसको ऐसे रख देंगे तो आपको पता नहीं चल पाएगा। तो ये इसकी दूसरी पहचान है। हम इसको एक बार क्लीन कर लेते हैं। मैं बाउल को दूर रखता हूँ। तो हमने पारद शिवलिंग को क्लीन कर लिया है। एक दूसरा सबसे इम्पॉर्टेंट टेस्ट है जिसमें आपने सुना भी होगा। पहली बात तो ये है कि बहुत सारे लोग इस तरह की बातें भी कहेंगे कि आप इसको पानी में रख के धूप में रखेंगे तो ये गोल्डन हो जाएगा। आप किसी की बात ना सुनते हुए अपना, अपने विवेक से काम करें। आप कहीं से भी पारा original अगर आपको मिल जाए या अपना थर्मामीटर को आप ब्रेक करके उसमें से पारा निकालें और उसको रखें, पानी में डाल के धूप में रखें, आप देखिए वो गोल्डन होता है कि नहीं। आप खुद टेस्ट करें, किसी और के, किसी और की बातों में ना जा करके खुद टेस्ट करें। अब आपने सुना होगा कि जो पारा होता है वो सोने और चांदी दोनों को खा जाता है। अब इसका मतलब क्या है? एक्चुअल में खाना खा जाना एक सही वर्ड नहीं है, क्योंकि इसमें एक पार्ट चांदी भी होता है, तो चांदी इसमें विलीन हो जाती है। अब मैं आपको टेस्ट करके दिखाऊंगा। ये हमारे पास कुछ चांदी का वर्क है, ये आपको कहीं भी मिल जाएगा, किसी भी ऐसी शॉप से जो जड़ी बूटी या इस तरह के सामान को सेल करती हैं। ये वो है जो मिठाइयों पे लगता है, चांदी का वर्क है, देखो आपको देख पा रहे होंगे। तो मैं इसको क्या करता हूँ, इसको, इसको एक थोड़ी सी फिल्म को इस पर टच ऐसे करा देता हूँ। ये पूरा ही चिपक रहा है तो मैं पूरा ही कर देता हूँ, कोई बात नहीं है, बहुत ईजीली आपको मिल जाएगा ये। तो अब हम देखते हैं कि इससे क्या होता है। अब हम इसको साइड रख देते हैं। ये हम इसको देख रहे हैं क्या होता है इससे। अब आप देखती हैं ये पारा शिवलिंग, मैं इसको ऐसे हाथ से टच कर रहा हूँ। I hope आप सब लोग देख पा रहे होंगे। जहाँ जहाँ मैं टच करा रहा हूँ आप देख रहे होंगे धीरे धीरे वो इसमें समाहित हो रहा है, विलीन हो रहा है।
ये देखने में जादू जैसा लगता है, लेकिन ये एक सिंपल साइंस है, क्योंकि चांदी भी इसका एक पार्ट है तो वो इसमें पूरी तरह से विलीन हो गया। आप देखिए, कुछ लोग कहेंगे कि मैंने इसको चिपका दिया है, अभी हम इसको, इसका भी आंसर देंगे आगे वीडियो में कि ये चिपक गया है इससे, क्योंकि बहुत लाइट होता है। लेकिन कोई बात नहीं, आप प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती, आप वीडियो को ध्यान से देखें, आप समझ जाएंगे। ये देखिए मेरे हाथ से भी जा रहा है ये, और ये इसमें समाहित हो रहा है, पूरा विलीन हो रहा है इसमें। कुछ जगह पर मेरी फिंगर नहीं पहुंच पा रही है तो मैं उतना एक्यूरेटली नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन आप लोग समझ पा रहे होंगे। अब आप देखिए जो हमने इसमें पारा पारा शिवलिंग के ऊपर हमने सिल्वर जो लगाया, अगर ये चिपका है तो हम इसको रब करते हैं, आप देखिए क्या वो हटता है क्या। देखिए क्या वो हट पा रहा है, कहीं से भी देखो हमने कितनी जगह पे लगाया, कहीं से भी वो हट नहीं पा रहा है। ये देखिए आप, क्या आप बता सकते हैं कि मैंने इसके ऊपर चांदी का वर्क लगाया है? ये पूरा उसको पूरी तरह से खा गया है, नॉर्मल लैंग्वेज में बोले तो। आप देखें पूरा का पूरा चांदी समाहित हो चुका है। कुछ मेरे पास यहाँ पे कुछ छोटे टुकड़े भी पड़े हैं, आप देखिए उनको भी सब कैसे ग्रसित करता है ये। अब ये देखिए आपको दिख रहे होंगे, मैं आपको अभी दिखा भी देता हूँ, वो ऑटोमेटिकली इसमें चिपक जा रहे हैं। ये देखिए इस तरह से चिपक गए। अब मैं इसको टच करता हूँ और अब देखिए अभी अब आप उतार नहीं सकते उसको, क्योंकि वो पूरी तरह से उसमें सम्मिलित हो गया है। तो ये बहुत ही अच्छा टेस्ट है पारस शिवलिंग के लिए। हम एक टेस्ट और परफॉर्म करेंगे, आज नहीं करेंगे क्योंकि आज हमारे पास सोने का जो वर्क है, क्योंकि ये सोने और चांदी दोनों को ही ग्रासित कर जाता है, इसमें पूरा विलीन हो जाते हैं, क्योंकि इसमें एक एलिमेंट ये भी होता है और ये पारे की प्रॉपर्टी होती है कि वो सोने और चांदी को खा जाता है। ये original para ही कर सकता है। तो बेकार के धोखों में ना आए, समझदार बने, जानकार बने और उसी के बाद आप पारद शिवलिंग को अपने घर में लाएं। अगर आप हमारे से पारद शिवलिंग खरीदना चाहते हैं तो हम लिंक आपका डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप डायरेक्टली हमसे मंगा सकते हैं। हरिद्वार Yashvriddhi. हर हर महादेव।